Hello everyone, welcome to my YouTube channel. हिमाचल Pradesh शिक्षा विभाग में आठ हज़ार नौकरियाँ और काफ़ी लंबे समय से जो शिक्षा विभाग है वहाँ पे वैकेंसीज़ का वेट कर रहे हैं। और यहाँ पे जो है वो ये वैकेंसीज़ का ये आप देख सकते हो, ये लेटर कल इसकी फ़ोटो वायरल थी हर एक ग्रुप में। तो जो कमेटी बनाई गई थी कांग्रेस सरकार की तरफ से एक लाख रोज़गार देने के लिए, अभी तक उसकी एक महीने में कोई बैठक तो नहीं हुई, लेकिन हर एक डिपार्टमेंट से खाली वैकेंसीज़ का ब्यौरा मांगा था। तो शिक्षा विभाग ने ये लेटर भेजा है। तो यहाँ पे हर एक जो पोस्ट है उसके बारे में मेंशन है कि कितना कैडरे है, कितनी वैकेंसीज है, कितनी इकतीस बारह दो हज़ार तेईस तक रिटा, रिटायरमेंट है। तो सारी डिटेल यहाँ पे दी दी गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो TGT की चौबीस सौ बासठ है, JBT की पच्चीस सौ इक्कीस है, सा, सारी यहाँ पे टोटल मेंशन है। और ये भर्तियाँ पिछले कुछ लंबे समय से लटकी भी हुई हैं। इसका रीज़न ये है कि जैसे JBT भर्ती है तो वहाँ पे भी आपको पता है कि ऑप्शनल अपॉइंटमेंट अभी दी गई है क्योंकि कोर्ट केस वहाँ पे भी है। उसके अलावा जो स्कूल लेक्चरर है इंफॉर्मेशन प्रैक्टिस का, तो वहाँ पे पाँच सालों से केस चला हुआ है। और ड्राइंग मास्टर की भी वो लिमिट लगाई हुई है हंड्रेड स्टूडेंट की, तो उसमें भी वहाँ पे दिक्कत है। तो इस चीज़ से जो है ये भर्तियाँ लटकी हुई हैं। तो अब देखते हैं कि क्या सरकार में, मैं तो यही बोलूँगा कि आठ हज़ार में से अगर दो से तीन हज़ार वैकेंसीज़ को भी सरकार फिल कर लेती है तो बहुत बड़ी बात होगी। और एक साइड एनटीटी की भर्ती भी पिछले एक दो सालों से कंप्लीट नहीं हो पा रही है। लगातार तीन चार सालों से इस भर्ती के लिए बजट सेंट्रल गवर्नमेंट दे रही है और वो लैप्स हो रहा है। अभी 2022 से लेके 2023 तक जो है वो सैंतालीस करोड़ का बजट था सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, और, और अगर ये भर्ती मार्च में नहीं हो पाती है तो वो बजट फिर से लैप्स हो जाएगा। फिर उसके बाद बजट मिलेगा या नहीं मिलेगा वो किसी को पता नहीं है। तो यहाँ पे JBT की भी अच्छी खासी भर्ती हमें देखने को मिल सकती है, ड्राइंग मास्टर की है, Shastri की है, लैंग्वेज टीचर की है। तो देख पाते हैं कि ये वैकेंसीज अब आती हैं या नहीं आ पाती हैं, कब तक आ पाती हैं। और मतलब इस तरह से अगर कोर्ट केसेस का ही रीज़न बनता है कि भर्तियां डिले होती हैं, बाकी अगर सरकार चाहे तो सरकार इनको फिल कर सकती है, क्योंकि सरकार चाहती थी कि JBT की भर्ती जल्दी हो तो वहाँ पे ऑप्शनल अपॉइंटमेंट दे दी। अगर सरकार चाहेगी तो जेओआईटी में भी इस तरह से हो सकता था, क्योंकि कैंडिडेट वहाँ भी ये मांग कर रहे थे। और इस तरह से अगर इतनी वैकेंसीज शिक्षा विभाग में होंगी तो जो स्कूल हैं वैसे भी बंद होने की कगार पे हैं बहुत सारे स्कूल, क्योंकि वहाँ पे स्टाफ नहीं होता, फिर बच्चे वहाँ कहाँ पढ़ेंगे। फिर जो ग्रामीण क्षेत्र होते हैं वहाँ पे जो गिनी चुनी अपॉइंटमेंट होती हैं तो वहाँ पे कोई ज्वाइन नहीं करता है और ज्वाइनिंग से पहले ही वहाँ से लोग ट्रांसफ़र करवा लेते हैं। बहुत सारी ऐसी न्यूज़ में न्यूज़ भी मैं लगातार देख रहा हूँ। तो जो वहाँ पे गांव साइड जो बच्चे होते हैं तो उनको तो वैसे भी वहाँ पे गिने चुने स्टूडेंट तो होते हैं, लेकिन गिने चुने ही टीचर वहाँ पे भी हमें देखने को मिलते हैं। अगर यहाँ पे कैडरे फुल रहेगा तो वहाँ पे भी अच्छे टीचर अवेलेबल होंगे और उनको अच्छी एजुकेशन मिल पाएगी। तो देखते हैं कि अब क्या हो पाता है। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।